साथियों, आत्म निर्भर भारत अभ्यान के तहट देश का लक्ष भारत को अपने दम पर दुनिया की बड़ी सैन्य ताकत बनाने का है, भारत में आधुनिक सैन्य इंडिस्ट्री के विकास का है. पिछले साथ वर्षों में देश ने मेक इन इंडिया के मंत्र के साथ अपने इस संकल्प को आगे बढ़ाने का काम किया है. आज देश के डिफेंस सेक्टर में जितनी ट्रांसफरंसी है, ट्रस्ट है और टेक्नोलोजी डिवन एप्रोच है उतनी पहले कभी नहीं थी. आज देश के बाद पहली बार हमारे डिफेंस सेक्टर में इतने बड़े रिफॉर्म्स हो रहे हैं, अटकाने लटकाने वाली नीतियों की जगह सिंगल विंडो सिस्टिम की व्यवस्ता की गई है. इससे हमारे इंडुस्ट्री का कॉन्फेंस बड़ा है. हमारी अपनी भारत की कंपनियों ने डिफेंस इंडुस्ट्री में भी अपने लिए संभावनाय तलाशना शुरू किया है. और अब प्रावेट सेक्टर और सरकार साथ मिलकर राष्ट्र रक्षा के मिशन में आगे बढ़ रहे हैं. यूपी और तमिल लाडु के डिफेंस कोरिडोर्स का उधारन हमारे सामने है. इतने कम समय में बड़ी-बड़ी कम्पनियों ने मेक इन इंडिया में अपनी रूची दिखाई है. इससे देश में युवाओं के लिए नए आउसर भी तैयार हो रहे हैं और सप्लाई चेन के रूप में कई MSME इसके लिए नई संभावनाय बन रही है. देश में जो नितिकत परिवर्टन किया है उसका परणाम है कि पिछले पांच सालों में हमारा डिफेंस एक्सपोर्ट सवा तीन सो प्रतिशत से भी ज़्यादा बढ़ा है. साथियों कुछ समय पहले ही रक्षा मंत्राले ने ऐसे सो से ज़्यादा सामरिक उपकरोनों के लिस्ट जारी की थी जिने अब बहार से आयात नहीं किया जाएगा. इन नई कंपनियों के लिए भी देश ने अभी से ही 65 हजार करोड रुपिये के ओर्डर्स प्लेश किये हैं. यह हमारी डिफेंस इंडुस्ट्री में देश के विश्वास को दिखाता है, बढ़ता हुआ विश्वास नजर आ रहा है. एक कंपनी एमिनेशन और एक्प्लोजीव की जरुतों को पुरा करेगी, तो दूसरी कंपनी आर्मी वेहिकल्स मेनिफेक्टर करेगी, इसी तरह एडवांस वेपन्स और एक्पिप्मेंट हो, टूप्स कंफर्ट आइटम हो, आप्टिकल इलेक्रोनिक्स हो, या पराशूट हमारा लक्स है कि भारत की एक-एक कंपनी न केवल इन छेत्रों में एक्सपर्टाइज हासिल करें, बलकि एक ग्लोबल ब्रांड भी बनें, कंपिटिटिव कॉस्ट हमारी ताकत है, क्वालिटी और रिलाइबिलिटी हमारी पहचान होनी चाहिए